Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Agarwal एंड आज हम डेली Current Affairs के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, वो है पोर्नोग्राफी। तो पॉर्न के कारण जो हमारे सोसाइटी और चिल्ड्रन पे इम्पैक्ट पड़ रहा है उसको हमें स्टडी करना है, क्योंकि रिसेंटली न्यूज़ आई है जिसके अंदर कुछ स्कूल स्टूडेंट्स ने एक स्कूल गर्ल को, जो कि माइनर थी, ये भी माइनर है और गर्ल भी माइनर है, इस गर्ल को ज़बरदस्ती फोर्स किया कि वो पॉर्न देखे और पॉर्न देखने के बाद उसका रेप किया। सो इस तरह के इंसिडेंसेस स्कूल्स के अंदर हो रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, इंडिविजुअल डिग्निटी को भी हर्ट करता है और हमारे एथिक्स और मॉरल्स को भी क्वेश्चन करता है कि क्या हम लिबरलिज्म या मॉडर्नाइजेशन इस चीज़ को समझते हैं, हमारे बच्चों के अंदर क्या संस्कार जा रहे हैं, कहाँ कमी रह रही है पेरेंट्स की या स्कूल अथॉरिटीज़ की, उन चीज़ों के ऊपर भी हमें बात करनी होगी। तो ऑफकोर्स पोर्नोग्राफी एक बहुत बड़ा टॉपिक हो चुका है। सो ये आपके जी एस वन के अंदर आएगा एंड जी एस टू के अंदर भी आता है, क्योंकि गवर्नमेंट पॉलिसीज़ की बात होती है, गवर्नमेंट एक्ट्स की बात होती है इसके अंदर। प्लस ये आपको एसेज और एथिक्स के पेपर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारा का सारा जो पॉर्न देखें ना देखें, लीगल होना चाहिए, बैन होना चाहिए, ये सारा का सारा जो मुद्दा है ये मॉरल्स और एथिक्स से ही रिलेटेड है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप मुझसे Telegram पे जुड़ सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी और मेरा Telegram चैनल है अनिकेत सर, और ये Unacademy का Telegram चैनल है। ये Unacademy का समिट 2020 हो रहा है, इसके बारे में कुछ जानकारी है जो तीन दिन 26, 27 और 28 जून को आपको 56 टॉक्स और पैनल डिस्कशंस होंगे, जिसके अंदर 56 आइकॉनिक स्पीकर्स आएंगे, जैसे कि आपके शशि थरूर जी हो गए, किरण बेदी जी हो गई, कपिल देव, एक्स प्रेसिडेंट हमारे प्रणब मुखर्जी, राजकुमार राव, जयराम रमेश जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और एमपी भी हैं, एंड इसी तरीके से और बड़ी बड़ी हस्तियां जो हैं वो आप लोगों को जो है मार्गदर्शन करेंगी। तो ये बहुत अच्छा इंटरैक्टिव आपका सेशन होने वाला है, इसको आपको ज़रूर अटेंड करना चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको डायरेक्टली Unacademy की साइट पे जाके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। इस सेशन को लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको यूपीएससी क्यों करना चाहिए, किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो और Unacademy किस तरह से आपकी हेल्प कर सकता है, और इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो हम वीडियो के एंड में भी देखेंगे। एंड इसके बाद आप किस तरह से लीडर बन सकते हैं, अगर आप फेल हो गए हैं तो आप आफ्टर फेल फेलियर को एज अ स्टेपिंग स्टोन कैसे ले सकते हो, एक सीढ़ी की तरह उससे आगे कैसे बढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा भी 34 के करीब आपकी वर्कशॉप्स और डिस्कशंस होंगी, तो बहुत ही इंटरैक्टिव और बहुत ही अच्छा आपके लिए एक्सपीरियंस रहेगा। So pornography impact on children and the society, G S one and G S two के अंदर ही आएगा। Protection of children from sexual offences act amendment act आया था 2019 के अंदर, जिसके अंदर हमने देखा कि जो डेफिनेशन है चाइल्ड पोर्नोग्राफी की उसको काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड किया गया था और इसमें कहा गया था Any visual description of sexually explicit conduct involving a child which includes photograph, video, digital और computer generated image indistinguishable from a natural child. ये सभी की सभी चीज़ें चाइल्ड पोर्नोग्राफी में आएंगी। तो अगर आप किसी बच्चे की एनिमेशन की तरह से भी बना देते हो, कंप्यूटराइज्ड इमेज बना देते हो जो कि किसी तरह के इलिसिट इंटरकोर्स में उपलब्ध है, वो कर रहा है, तो वो भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी में आएगा। इसके अलावा अगर कोई फ़ोटो है या इमेज है किसी चाइल्ड की इस तरह की किसी एक्सप्लिसिट एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हुए, तो वो भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी की डेफिनेशन में आएगा। तो हमने देखा कि हमने डेफिनेशन को ब्रॉड किया था। इसके अलावा स्टोरेज के ऊपर भी बात की गई थी that the act penalize storage of pornographic material for commercial purposes with a punishment of up to 3 years with fine or both. तो अगर आप कमर्शियल पर्पसेज यानी कि आप पॉर्न को बेचते हो, उसके लिए आप पॉर्न को स्टोर करके रखते हो अपने किसी के कंप्यूटर डिवाइस में या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में, तो उस केस के अंदर भी आपको पनिश किया जाएगा, 3 साल तक की सज़ा प्लस फाइन आपको दिया जा सकता है। However, bill increase it to 3 to 5 years और इस बिल ने दो तीन इस सज़ा को 3 से 5 साल तक के लिए बढ़ा दिया। In addition the bill adds 2 other offences for the storage of pornographic material involving children. और इसके अलावा 2 और सेपरेट ऑफेंसेस बनाए गए इस एक्ट के अंदर, 2019 के अमेंडमेंट एक्ट के अंदर, जिससे कि अगर आप स्टोरेज करते हैं पॉर्न मूवीज़ की जो कि चिल्ड्रन को इन्वॉल्व करती हैं, तो उस केस के अंदर अगेन आपको जो है पनिशमेंट दी जाएगी। For example failing to destroy, delete और report pornographic material involving a child. तो अगर आपको ऑर्डर्स मिलने के बाद भी आप डिलीट नहीं करते, डिस्ट्रॉय नहीं करते उस मटेरियल को। सेकेंडली, अगर आप ट्रांसमिट करते हो, डिस्प्ले करते हो या डिस्ट्रीब्यूट करते हो एक्सेप्ट फॉर रिपोर्टिंग it. और उसके बाद अगर आपको पुलिस को रिपोर्ट करना है या किसी अथॉरिटी को रिपोर्ट करना है तो वो बात अलग है, बट अगर आप अदरवाइज उससे कमर्शियल पर्पस के कारण या वैसे किसी सोशल मीडिया में सर्कुलेट करने लग जाते हो उस तरह की वीडियोस को, पॉर्न वीडियोस को, तो उस दौरान भी आपको जो है पेनल्टी पेनलाइज किया जाएगा, पनिश किया जाएगा। Other laws regarding pornography, there is no law banning watching of pornography in personal space. तो ये आपको याद रखना है, पर्सनल लेवल पे अगर आप पॉर्न देखते हैं तो उसको कोई भी लॉ आपको प्रोहिबिट नहीं करता है, वो आप कर सकते हैं। ऑल्दो एथिकली इस चीज़ को गलत माना जाता है, क्योंकि अब ये जो स्टूडेंट्स थे ये माइनर स्टूडेंट्स थे, ये लोग भी इस तरह का कोई काम कर रहे थे और उसके बाद उन्होंने एक लड़की को ज़बरदस्ती पॉर्न दिखाया और उसका रेप किया, तो इस तरह की जो विकृत मानसिकता है वो बच्चों में आ रही है। After the Supreme Court's order, the Department of Telecommunication banned several websites containing child pornographic material. तो ऑल्दो सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड जितने भी वेबसाइट्स आप उन्हें बैन करवाइए, तो जो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसने इस तरह की वेबसाइट्स को बैन कर दिया था। लेकिन फिर भी जो जिन वेबसाइट्स पे चाइल्ड पॉर्न नहीं है वो सारी वेबसाइट्स अभी भी ओपन है। As per the Information Technology Act, it is punishable to show children any pornographic content. अगर आप किसी बच्चे को किसी भी तरह के पॉर्न मूवी दिखाते हो तो वो IT act के अंदर भी पनिशेबल है।
इसके अलावा अगर हम आईपीसी की बात करें तो आईपीसी में भी काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली पोर्नोग्राफी के टॉपिक को कवर किया जाता है और आईपीसी के अंदर ये आपको सेक्शन याद कर रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए कि हाँ आईपीसी में भी इसके बारे में जिक्र किया हुआ है। 292 जो सेक्शन है वो कहता है कि अगर आप किसी भी तरह का पॉर्न को सेल करते हो, डिस्ट्रीब्यूट करते हो, तो वो अपने आप में इलीगल एक्टिविटी है और उसके लिए आपको पनिश किया जा सकता है। और 293 स्पेसिफिकली बोलता है अगर आप किसी माइनर को, माइनर भी नहीं 20 ईयर्स लिखा गया है, 20 ईयर्स से कम के एज वाले व्यक्ति को किसी भी तरह का सेल करते हो या सर्कुलेट करते हो, obscene material, obscene again porn हो सकता है, प्रिंटेड हो सकता है, मैगजीन्स हो सकती हैं गंदी, तो ये सब चीज़ें भी अगर आप सर्कुलेट करते हो तो वो भी पनिशेबल आएगा। इसके अलावा हमने आईटी एक्ट की बात की, आईटी एक्ट में भी सिमिलर प्रोविजंस हैं और जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी है वो टोटली बैंड है। और इसके अलावा जो आपका 354 ए है जो स्पेशली सेक्सुअल हरासमेंट की बात करता है वुमेन के अगेंस्ट, तो उसके अंदर अगर आप किसी वुमेन को पॉर्न दिखाते हो ज़बरदस्ती अगेंस्ट हर विल, तो अगेंस्ट आप वुमेन की विल के उसको पॉर्न दिखाते हो तो उस केस के अंदर भी आपने ऑफेंस कमिट किया 354 ए, जिसके लिए अगेन आपको पनिशमेंट दी जा सकती है और इसमें पनिशमेंट अगेन आपकी तीन साल तक, एक साल से तीन साल तक के बीच में वेरी करती है। तो हमने लॉज काफ़ी ज़्यादा बनाए हुए हैं, पर आप कह सकते हो एग्जीक्यूशन कहीं ना कहीं एग्जीक्यूशन में कमी है। अब बात कर लेते हैं impact of pornography on children and society, जो कि हमारे सोसाइटी का या एथिक्स का पार्ट आएगा। तो सबसे पहले तो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट पॉर्न का बहुत ज़्यादा गलत होता है। साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट के अंदर बच्चों को अंदर डिप्रेशन देखने को मिल रहा है, एंगर देखने को मिल रहा है और एंजाइटी देखने को मिल रही है, क्योंकि बच्चा जो है वो मेंटल डिस्ट्रेस में चला जाता है। अगेन उनको कईयों को इनसिक्योरिटी या वॉयलेंस देखने को लगता है उसमें, और कई लोग उसके अंदर सोचते हैं कि हमारे हमें इस तरह का एक्सपीरियंस कब मिलेगा एंड सो ऑन, जिसके कारण एंजाइटी, एंगर, डिप्रेशन इस तरह की चीज़ें या अनयूजुअल बिहेवियर बच्चों के अंदर देखने को मिलता है। प्लस उस बच्चों की जो डे टू डे फंक्शनिंग है, उनका जो सोशल रिलेशनशिप है अपने पीयर्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ, वो सब चेंज होने लगता है और आप कह सकते हो कि उनकी एक नेगेटिव साइकोलॉजी काम करने लग जाती है। इसके अलावा सेक्सुअलिटी के ऊपर भी बच्चों की असर पड़ता है, क्योंकि बच्चों को सेक्सुअल ऑब्सेशन होने लगता है, ग्रेटिफिकेशन होने लग जाता है और वो चाहते हैं कि हम जो चीज़ वीडियो में शो किया गया है उसी को अपनी रियल लाइफ में भी एक्सपीरियंस करके देखें। तो आप कह सकते हो कि एक ज़बरदस्ती की डिज़ायर क्रिएट की जाती है और आपको पता है कि पॉर्न के अंदर बहुत सारा कंटेंट ऐसा भी होता है जो कि अननेचुरल होता है और अननेचुरल के साथ साथ वो प्रैक्टिकल लाइफ में हार्मफुल भी हो सकता है। तो बच्चे उस चीज़ को करने की कोशिश करते हैं, इमिटेट करने की कोशिश करते हैं। फिर जाता है sexual addiction. According to some experts, pornography is like an addiction. It produces similar effect on the brain as produced by consumption of a drug और अल्कोहल ऑन रेगुलर बेसिस। तो पोर्नोग्राफ जो पोर्नोग्राफी है वो अपने आप में एक ड्रग्स की तरह या अल्कोहल की तरह एडिक्शन भी हो जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसान करता है बच्चों का। उसके बाद बिहेवियरल इम्पैक्ट पड़ जाता है इससे।
जिससे कि जेंडर स्टीरियोटाइपिंग हो जाती है particularly for males. So males adolescents who view pornography frequently are more likely to view women as sex objects. तो लड़कियों को, औरतों को सिर्फ सेक्स सब्जेक्ट की तरफ ही देखने लग जाते हैं वो लोग, एंड वो उनकी इंडिविजुअलिटी की, उनकी इमोशंस की कदर नहीं करते हैं। Pornography may strengthen attitudes supportive of sexual violence and violence against women. और अगेन वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन का या सेक्सुअल वॉयलेंस को भी कहीं ना कहीं बढ़ावा मिलता है पॉर्न देखने के बाद, क्योंकि पॉर्न देखने के बाद अगेन जैसा मैंने आपको बताया वो इमिटेट करने की कोशिश करते हैं उन चीज़ों को जो कि रियल लाइफ में अदरवाइज नहीं हो सकती या मुश्किल होती हैं, जिसके कारण वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन जो है वो बढ़ जाता है अगर वुमेन उस चीज़ को डिनाई करती है। Pornography can influence young persons' expectations about sex. There is some evidence that exposure to pornography can increase the likelihood of an earlier first-time sexual experience. इसके अलावा जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा डिज़ायरस हो जाता है सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए और वो अपने फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पाता, जिसके कारण वो अर्ली लाइफ की स्टेजेस पे ही सेक्सुअल एक्सपीरियंस कर लेता है। Pornography is associated with unsafe sexual health practice such as not using condom or unsafe anal or vaginal sex. तो इसके अलावा आप अनसेफ सेक्स को प्रमोट करते हैं पोर्नोग्राफी से, तो रियल लाइफ में वो बहुत ज़्यादा एडिक्वेट नहीं होता और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, जैसे कि कॉन्डम्स का यूज़ नहीं किया जाता या एनल या oral sex and so on. Both male and female consumers of pornography had increased level of self objectification and body surveillance. तो सेल्फ ऑब्जेक्टिफिकेशन लोग करने लग जाते हैं, अपने आप को उसी एंगल से नापने लग जाते हैं, तो उनके अंदर अगेन जो अगर सपोज करो कोई पर्सन है वो उतना गुड लुकिंग नहीं है या एक लड़की है वो उतनी गुड लुकिंग नहीं है, तो वो उस चीज़ को देख करके उससे अपने आप को कंपेयर करके अपनी बॉडी शेमिंग करने लग जाती है या फिर डिप्रेशन में चली जाती है। तो बॉडी शेमिंग का भी कंसेप्ट यहाँ पे आ जाता है स्पेशली टीन्स के अंदर। The content of pornography may reinforce double standards of active male sexuality and passive female receptibility. Again यहाँ पे आपको जो मेल है वो प्रोमिनेंट दिखाया जाता है एंड फोर्सिंग दिखाया जाता है, और जो वुमेन है वो सबमिसिव दिखाई जाती है। सो उस चीज़ को ये एनफोर्स करता है जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत वे होता है एंड इससे ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ वुमेन जो है वो इंक्रीज हो जाती है। The effect of pornography is different in children belonging to lower classes compared to that of higher classes. A single approach won't be able to handle the issue effectively. अब इसके अंदर हमारे पास जो चैलेंज है वो ये है कि अगर एक लोअर क्लास का एक अनपढ़ पर्सन उस पॉर्न को देख रहा है और एक हायर क्लास पर्सन उसको देख रहा है, तो उन दोनों की मानसिकता में, उन दोनों की साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट में फ़र्क है। तो एक सिंगल स्ट्रेट जैकेट फार्मूला से हम इस चीज़ को टैकल नहीं कर सकते, तो हमें कहीं ना कहीं एक सिलेक्टिव अप्रोच बनानी पड़ेगी। Lack of sex education courses and workshop in school curriculum भी इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। तो अगर आप बच्चों को एट्थ क्लास से नाइन्थ क्लास से ही प्रॉपर सेक्स एजुकेशन देते हो, उनको बताते हो कि ये नेचुरल चीज़ है, प्रोक्रिएशन के लिए बनाई गई है एंड सो ऑन, तो कहीं ना कहीं वो इन चीज़ों की तरफ जाएंगे ही नहीं। तो इस तरह की सेक्स एजुकेशन courses और वर्कशॉप्स होने चाहिए स्कूल के सिलेबस के अंदर। In India sex is seen as a negative, something that should be hidden. तो इंडिया के अंदर हम देखते हैं कि पेरेंट्स भी अपने बच्चों को सेक्स के बारे में खुल के नहीं बताते, उसको एक नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू की तरह दिखाया जाता है, जैसे कि किसी चीज़ को छुपाने की चीज़ होती है, और फैमिली के अंदर कोई हेल्दी सेक्स डायलॉग नहीं होता, जिससे कि जो बच्चा है वो सोचता है कि मुझे कहीं और से इन्फॉर्मेशन देखनी पड़ेगी, वो कहीं और से इन्फॉर्मेशन लेने के चक्कर में दोस्तों के पास जाता है या इस तरह से इंटरनेट पे जाता है और किसी ना किसी पॉर्न वीडियो के आगे आ जाता है, जिससे कि उसको पॉर्न की फिर लत लग जाती है, एडिक्शन लग जाती है। So there is no healthy family dialogue regarding sex and it leads to child to learn from outside, which leads to addiction to pornography. It is very difficult for agencies to detect the activities of child pornography and monitor them effectively. Again इसके बाद हमारा जो एक और बड़ा चैलेंज है वो ये है कि आप कोई बच्चा पॉर्न देख रहा है नहीं देख रहा, कितना देख रहा है, उस चीज़ को पकड़ ही नहीं सकते, एग्जैक्टली नहीं पकड़ सकते, क्योंकि बच्चे भी बहुत स्मार्ट हो चुके हैं। कोई इनकॉग्निटो मोड एंड जो भी आपके V P Ns and so on होता है वो सब चीज़ें लगानी आती हैं। सो जो एजेंसीज हैं उनके लिए बहुत डिफिकल्ट है इस चीज़ को पकड़ना। इसके अलावा जो ऑब्सीन कंटेंट है, ऑब्सीन कंटेंट को हम सॉफ्ट पॉर्न भी बोलते हैं, ये बहुत ज़्यादा अवेलेबल होने लग गया freely through websites and O T T over the top services like Amazon Prime, Netflix, Hotstar etcetera make it difficult for differentiating between non vulgar content and vulgar content. तो हमें देखने को मिल रहा है कि आजकल बहुत सारा जो कंटेंट आपका वेब सीरीज के अंदर आता है वो अनसेंसर्ड होता है। तो अनसेंसर्ड वीडियो कंटेंट आपको देखने को मिलता है इंटरनेट सर्विसेज पे, चाहे वो नेटफ्लिक्स हो, अमेजॉन प्राइम हो, हॉटस्टार हो। एंड इसके कारण नॉन वल्गर और वल्गर कंटेंट की जो डिफ्रेंसिएशन है वो बहुत कम हो गई है। तो कोई भी बच्चा है उसको पता चलता है हाँ ये बहुत अच्छी मूवी आई है, ये बहुत अच्छी वेब सीरीज आई है, तो वो उसको चला के बैठ जाता है, जिसके अंदर कोई ना कोई इस तरह का सेक्सुअल सीन होता है या फिर हाफ नेकेड सीन होता है या कोई ना कोई आप कह सकते हो सॉफ्ट पॉर्न का सीन होता है। तो पूरी तरह से उसमें सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं दिखाई होती, लेकिन उसको किसी ना किसी तरह से हाफ तरह से दिखा रखा होता है या उसमें थोड़ा सा आप कह सकते हो न्यूडिटी होती है, जिसके कारण वो वल्गर भी है और नहीं भी है, और बच्चा उसको देख लेता है, जिसके बाद वो आगे जानने की इच्छा होती है एंड वो धीरे धीरे एडिक्ट होता रहता है और फिर वो अल्टीमेटली पॉर्न पे पहुंच जाता है। अब हम क्या क्या एफर्ट्स ले सकते हैं? Agencies across the world are sharing information to combat child pornography. New technologies and methods are being adopted. तो एजेंसीज जो है पूरे वर्ल्ड की वो शेयर कर रही हैं इन्फॉर्मेशन टू कम्बैट किसी तरीके से हम चाइल्ड पोर्नोग्राफी को रोक सकें, और नई टेक्नोलॉजीज और मेथड्स को अडॉप्ट भी इसके लिए किया जा रहा है। पुलिस और ऑर्डिनरी पीपल के बीच में हम जो है कनेक्शन इस्टेब्लिश कर सकते हैं ताकि चाइल्ड पोर्नोग्राफी अगर कहीं पे चल रही है तो उसको रोका जा सके, स्टॉप किया जा सके।
Uttarakhand High Court has asked the centre to strictly implement the ban on pornographic websites after reports that a girl was gang raped in Dehradun school by her fellow students after they watched porn clips. तो अगेन जैसा मैंने आपको अभी वाले इंसिडेंट्स में बताया जो अभी कल हुआ है, इसी तरीके के इंसिडेंट्स देहरादून में भी स्कूल के अंदर हुआ था, जिसके अंदर एक लड़की को जो है गैंग रेप कर दिया बच्चों ने आफ्टर वॉचिंग पॉर्न। तो इस तरह के इंसिडेंसेस जो है हमारे स्कूल्स के अंदर बच्चों के अंदर बढ़ते जा रहे हैं, तो हमें स्ट्रिक्ट एक्शंस लेने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं। A distinction needs to be made between child porn and pornography among children. The, while child porn and porn having sexual violence should be banned immediately, other porn needs to be regulated. तो बेसिकली आपको सारा का सारा पॉर्न यहाँ पे इमीडिएटली बंद करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा बताया जा रहा है ऑथर के द्वारा। वो कह रहे हैं कि आप जो नॉर्मल पॉर्न है उसको चलते दे सकते हो, लेकिन जो वॉयलेंस वाला पॉर्न है या फिर जिसमें चिल्ड्रन का दिखाया गया है, टीन एज बच्चे दिखाए गए हैं, उसको आप स्टॉप कर सकते हो। Most of the time, first exposure to porn is accidental, for example, in the form of advertisement while browsing things on the internet. The government should try and find technological solution to stop this accidental exposure. तो बहुत सारे बच्चों को एक्सीडेंटली पॉर्न दिख जाता है जब वो कुछ भी ब्राउज कर रहे होते हैं या कोई भी उस तरह की चीज़ सर्च कर रहे होते हैं, या फिर ये जो आपके वेब सीरीज़ होते हैं इनके थ्रू उनको किसी ना किसी तरीके से कोई एडवर्टाइजमेंट दिख जाती है जिससे कि वो प्रॉपर पॉर्न को खोल लेते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं उसको स्टॉप कर सकती है, इस तरह की एडवर्टाइजमेंट को स्टॉप कर सकती है government using technology. Awareness and sex education is a must and should be made compulsory in school. इसके अलावा सेक्स एजुकेशन को कंपल्सरी कर देना चाहिए स्कूल में, ताकि बच्चों को ये बताया जा सके कि ये जो चीज़ है ये एक नॉर्मल चीज़ है और ये एक नॉर्मल फिजिकल चीज़ है and it is made for procreation, reproduction, और इस चीज़ को इस तरह से वॉयलेंस नहीं करना चाहिए या जो वो मैंने उसे ऑब्जेक्टिफाई नहीं करना चाहिए, एंड इसके अंदर दोनों का इक्वल से होना चाहिए। Parents and teacher must be skilled to deal with the children in modern era and technology. तो पेरेंट्स और चिल्ड्रन जो है वो भी स्किल्ड होने चाहिए, इस बारे में खुल के अपने बच्चों से बात कर सकें, कन्वर्सेशन कर सकें, ताकि बच्चों की हेल्प हो सके। और अगर कोई बच्चा इसमें इन्वॉल्व है तो वो, अ, शर्म ना करे, अपने पेरेंट्स को ही शर्म करेगा बताने से तो सोल्यूशन कहाँ से मिलेगा। Parents and caregivers are encouraged to educate themselves about internet and social media in order to be aware of child's uh, current online dangers and opportunities facing their children. तो अगेन जो पेरेंट्स हैं उनको भी थोड़ी ऑनलाइन एजुकेशन देनी चाहिए ताकि वो देख सकें कि बच्चा क्या कुछ कर रहा है सोशल मीडिया पे, इंटरनेट पे, एंड वो किसी तरह की गलत चीज़ में इन्वॉल्व तो नहीं हो रहा। Other than giving punishment, reformation should be done to support children and young people who have been exposed to online pornography is extremely important. तो अगेन ऑथर जो है वो काफ़ी लिबरल विचारों के हैं, उनका कहना है कि पनिशमेंट के अलावा उनको रिफॉर्म करना चाहिए ताकि वो इस तरह का काम दोबारा ना करें। बट ऑफ कोर्स इसके अंदर हम जो एक बहुत मेजर पॉइंट लिख सकते हैं वो है अक्रॉस द वर्ल्ड क्या ट्रेंड है पॉर्न का। तो आप इस मैप में देख सकते हो, हमें साउथ ईस्ट एशिया का मैप दिखाया गया है। तो एशिया के अंदर अगर हम देखें तो सिर्फ एक कंट्री है टर्की जो कि इसको लीगल मानती है, बाकी जो इस्लामिक कंट्रीज है वहाँ पे टोटली इलीगल है, प्लस चाइना में भी इलीगल है। तो इससे क्या होता है कि आप बच्चों को एक्सपोज ही नहीं होने देते पॉर्न के प्रति। तो ये बहुत ही अच्छा स्टेप लिया हुआ है इन कंट्रीज ने, जो आप रेड में देख सकते हो। एंड इसके कारण यहाँ पे इस तरह के इंसिडेंसेस, चाइल्ड रेप वगैरह के इंसिडेंसेस काफ़ी कम हैं। अगेन हम ये भी कह सकते हैं ये कंट्रीज जो है काफ़ी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं और हो सकता है कि यहाँ पे रिपोर्टिंग इतनी ना होती हो जितनी कि इंडिया में होती है, तो ये पॉइंट भी वैलिड हो सकता है। बट अपने आप में अगर आप पूरी तरह से इलीगल कर देते हो किसी चीज़ को तो ऑटोमेटिकली उसके यूज़र्स जो हैं वो कम हो जाते हैं, क्योंकि हर एक बच्चा इतना स्मार्ट नहीं होगा कि वो फिर भी उस चीज़ को एक्सेस कर पाए। प्लस बहुत सारे जो लोग हैं वो मोबाइल पे इस चीज़ को कंज्यूम करते हैं, तो मोबाइल पे रिस्ट्रिक्ट करना और ज़्यादा आसान है एज़ कंपेयर टू पीसी, तो मोबाइल के ऊपर रिस्ट्रिक्शन जो हैं वो गवर्नमेंट अप्लाई कर सकती है। अगर हम बात करें इंडिया की और रशिया की या जापान की, तो आप देख सकते हो यहाँ पे पार्शली लीगल है, यानी कि कुछ जो क्लॉजेज हैं जैसे कि चाइल्ड अब्यूज़ वाले हो गया, चाइल्ड पोर्नोग्राफी होगी, ये चीज़ें यहाँ पे इलीगल हैं, लेकिन बाकी का कंटेंट जो है वो आप देख सकते हो। सिमिलरली डिस्ट्रीब्यूशन, बेचना या व्हाट्सएप के थ्रू भेजना या एंड सो ऑन, ये सब चीज़ें इलीगल हैं पॉर्न के रिगार्डिंग। लेकिन अगर आप सेल्फ कंजम्पशन के लिए अकेले में बैठ के यूज़ कर रहे हो पॉर्न को, तो वो चीज़ यहाँ पे इलीगल है। तो इंडिया को यहाँ पे शायद से लीगल से इलीगल की तरफ जाना चाहिए, तो हमें पार्शियली लीगल से टोटली इलीगल कर देना चाहिए पॉर्न को, विद रिस्पेक्ट टू जो इतने सारे केसेस हो रहे हैं वो भी स्कूल्स के अंदर हो रहे हैं, तो इस चीज़ को हमें कर्ब करने के आ, सबसे आसान तरीका तो यही वाला नज़र आता है। इसके अलावा अगर हम टर्की की बात करें तो टर्की भी एक इस्लामिक कंट्री है, मतलब ऑल्दो सेकुलर कंट्री है बट मेजॉरिटी पीपल जो मुस्लिम्स हैं, लेकिन यहाँ पे जो पॉर्न है वो टोटल लीगल है, किसी भी तरह का पॉर्न आप कंज्यूम कर सकते हैं। तो अगेन आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं जो मेंटल डेवलपमेंट है या साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट है एक पर्सन की, वो भी डिपेंड करता है कि वो पॉर्न को किस तरह से लेता है, किस तरह से यूज़ करता है। So overall it was a social issues topic. तो इसके ऊपर आपके विचार कितने हैं वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। इसके अंदर कुछ भी ब्लैक एंड वाइट नहीं होता। सोशल इश्यूज़ के हर एक टॉपिक के अंदर आपके खुद के विचार बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है अपना आंसर लिखते हुए, एम्पैथी एंड एथिक्स। एथिक्स कौन से? जो लार्जर सोसाइटी के हैं, ये नहीं कि आपके पर्सनल एथिक्स क्या कहते हैं, लार्जर सोसाइटी के एथिक्स क्या कहते हैं और एम्पैथी क्या कहती है। तो आपके इस बारे में क्या विचार हैं वो आपको 150 वर्ड्स के अंदर लिख करके मुझे सेंड करने हैं। आप समझ लो कि आपका मेंस का क्वेश्चन है, तो आपको 150 वर्ड्स के अंदर इसका आंसर जो है वो लिख के study time Y T Telegram group के ऊपर सेंड करना है, तो मैं आपको वैल्यूएट करके बता दूंगा। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thank you for watching. हमारे तीन नए बैचेस शुरू हो रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड जून से, जिसको आप एनरोल करा सकते हो अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। ये बैचेस आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में मिल जाएंगे, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं लेकिन हिंदी में चीज़ें समझते हैं तो आपको बायलिंगुअल बैच मिल जाएगा, हिंदी ओनली बैच मिल जाएगा हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, और इंग्लिश ओनली बैच मिल जाएगा जो कि सिर्फ इंग्लिश में कंफर्टेबल है। प्राइसेस आप देख सकते हो, अगर आप 24 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 67% डिस्काउंट मिल जाता है एंड एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग the code ANI7, तो आपका टोटल अमाउंट 57,600 बनता है। एंड सिमिलरली अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तब आपको 54% डिस्काउंट मिल जाता है, प्लस आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग the code ANI7।
अब आपको ये प्लान क्यों अडॉप्ट करना चाहिए उसके बारे में कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन अनअकैडमी प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग sessions मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी अनअकैडमी लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे।
इसके अलावा आपको यहाँ पे Unlimited Test Series मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके Unlimited Test Series रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेटेड जो एनोटेटेड है जिसमें Teachers ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका Full syllabus coverage होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.